हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं Amit Talda, आपका फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं जो काफ़ी बच्चे वेट कर रहे हैं, which is how to steal 45 marks in securities law. ठीक है, 45 कुछ लोगों को बहुत कम भी लग रहे होंगे, बट मुझे लगता है 45 इज अ डिसेंट स्कोर। ठीक है, बिकॉज आपको पास होना है। ठीक है, आपको पास होना है, मैं रैंकर्स के हिसाब से नहीं बता रहा हूँ, आपको पास होना है। पास होने के लिए ऑलरेडी आपको पता ही है कि C M A F M पे मैं ज़्यादा स्ट्रेस देने के लिए कहता हूँ, वहाँ पे आपको 55 टू 60 लाने होते हैं, तो रिटर्न पेपर्स में उतना बर्डन आपका कम हो जाता है। आपको 45 45 भी मिल गए EBCL और SLCM में तो भी you will manage to cross the aggregate. Clear है? तो 45 टू 50 आप कैसे स्टील कर सकते हो, कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हो अपनी पासिंग को। आए ख्याल में कि ये प्रॉब्लम्स, ये सब्जेक्ट की प्रॉब्लम क्या है, आई होप आपको पता है। पहला प्रॉब्लम है कि ये रिटर्न पेपर है। दूसरा प्रॉब्लम है इसका सिलेबस काफी वास्ट है, बहुत सारी चीजें हैं, स्पेशली पार्ट ए बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लमेटिक है। तो वो कैसे उसको टैकल करें, कैसे हम अपनी स्ट्रैटेजी बनाएं, कैसे हम अपना 45 पे फोकस रखें, ठीक है, वो मैं इसमें आपको अच्छे से बताने वाला हूं। ठीक है, तो लेट्स बिगिन विथ कि अभी तक मैंने कभी ऐसा गिनवाया नहीं है चीज़ों को, बट सिक्योरिटीज लॉ का क्या-क्या कंटेंट मेरे चैनल पे अवेलेबल है, रेलेवेंट है, वो मैं आपको एक बार बता देता हूं, क्योंकि काफ़ी बच्चों को पता नहीं है। ठीक है, तो क्या-क्या अवेलेबल है अपन देख लेते हैं फटाफट। ठीक है, आप मेरे चैनल पे जाएंगे, चैनल पे, चैनल के होम पेज पे ही आपको दिखेंगे सारे प्लेलिस्ट आपकी खिदमत में रेडी हैं, सारे प्लेलिस्ट यहीं पे है। लोग मुझसे लिंक मांगते हैं, मतलब मुझे समझ में नहीं आता बच्चे टेंथ इलेवेंथ के हैं या एग्जीक्यूटिव लेवल के हैं, वो डिफरेंस ही नहीं फील कर पाता हूं मैं। हर चीज़ उनको वन टू वन चाहिए होती है, हर चीज़ अरेंज करके दी हुई है। होम पेज पे अगर आप जाओगे आपको सारे रेलेवेंट के प्लेलिस्ट ही दिख जाएंगे, या फिर आप उसके प्लेलिस्ट के भी टैब में जाओगे आपको सारे प्लेलिस्ट मिल जाएंगे। क्यों आपको मांगना है, मुझे समझ भी नहीं आता। हर चीज़ अवेलेबल है, ढंग से देखोगे, थोड़ा सा पेशेंस रख के देखोगे, थोड़ा टाइम स्पेंड करोगे 5 मिनट चैनल पे, हर वीडियो आपको मिल जाएगी। शॉर्टकट लेना बंद करो, क्योंकि हर वक्त हर टीचर आपके लिए अवेलेबल नहीं रहेगा और आप अकेले नहीं हो जो उससे पूछ रहा है, समझ रहे हो। ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है बच्चे को ध्यान देना चाहिए, क्योंकि एग्जाम सीजन है, आप भी पैनिक में हो, सब पैनिक में है, सबको शॉर्टकट चाहिए, तो टीचर कहाँ कहाँ पहुंच पाएगा। आप खुद थोड़ा सा इम्प्रोवाइज करो। ठीक है, तो होम पेज पे अगर आप जाओगे आपको सारे प्लेलिस्ट मैंने होम पेज पे दे रखे हैं।
ये लेटेस्ट वीडियोस का टैब है, फिर ये मेरे सी एफ एम के डेमोस हैं, फिर देखो फंडिंग के सारे वीडियोस का प्लेलिस्ट है, फिर यहाँ आपको दिखेगा सिक्योरिटीज लॉ। तो बस आप इसको क्लिक करेंगे, पूरा प्लेलिस्ट खुल जाएगा। तो अब यहाँ पे अगर आप देखोगे, सबसे पहला है देखो न्यूमेरिकल्स, पास्ट पेपर के सारे न्यूमेरिकल मैंने कवर किए हुए हैं, सारे के सारे जितने आपके सिलेबस के हुए हैं। 2017 का जो सिलेबस है इसमें जितने भी पेपर हुए हैं उसके सारे न्यूमेरिकल आपको मैंने दे दिए हैं, ठीक है। तो ये एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन का पूरा एक मैराथन टाइप है। फिर चैप्टर 15 पूरा, सिर्फ चैप्टर 15 सवा चार घंटे का मैंने रिवाइज कराया हुआ है, मैराथन के हिसाब से अच्छा कवरेज है उसका, और वर्ड टू वर्ड पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। फिर मिनी मैराथन है आईसीडीआर का, सिर्फ आईसीडीआर चार घंटे, चार घंटे, लोग दो घंटे लेते हैं, आप खुश हो जाते हो। मैंने चार घंटे पढ़ाए हुए हैं, किसी को कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। चार घंटे का आईसीडीआर अवेलेबल है, ठीक है, ध्यान दो। फिर how to prepare a security law already मैं बता चुका हूं। केस स्टडीज, पास्ट पेपर के सारे केस स्टडीज मैं आपको पढ़ा चुका हूं, अलग अलग चैप्टर वाइज दिए हैं। देखो मैंने आईसीडीआर, एलओडीआर है, इंटरमीडिएरीज पूरा देखो अलग से पढ़ाया हुआ है, सवा घंटा। तो सिर्फ पार्ट बी ही मैंने सवा पांच घंटे आपको दे दिया है, सवा पांच घंटे का पार्ट भी आपको दिया हुआ है, कोई भी चेंज नहीं है उसमें। जबरदस्ती हर कुछ, कुछ महीनों में आपके सेटिस्फैक्शन के लिए कोई फैकल्टी पांच पांच घंटे रिकॉर्ड नहीं कर सकता, आप समझो बात को, ठीक है। तो चेंज ही नहीं है, और जो चेंज है अलग से आपको दो घंटे में पढ़ाया हुआ है, मुझे लगता है कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। फिर मिनी मैराथन एलओडीआर का भी है, सवा तीन घंटे, ठीक है। पास पेपर केस स्टडीज हैं, अलग से इंपॉर्टेंट लिमिट्स तक पढ़ाई हुई है, मुझे नहीं लगा किसी फैकल्टी ने पढ़ाया होगा, अलग से इंपॉर्टेंट लिमिट्स भी दो घंटे में पूरा रिवाइज कराया हुआ है। अमेंडमेंट्स दे दिए मैंने आपको जून 23 एग्जाम्स के। SLCM में कितना पेपर का लेंथ, आंसर्स का लेंथ होना चाहिए, इस पे भी मैंने डिस्कशन किया हुआ है। और दिसंबर 22 के भी, दिसंबर जो लेटेस्ट पेपर हुआ है उसके भी न्यूमेरिकल और केस स्टडी क्वेश्चंस मैंने अलग से डाल दिए हैं। अगर आप इसका वेटेज गिनोगे ना, आप समझ लो, बैठ के गिनो इसका कितना वेटेज होता है। पूरा पार्ट भी कवर है, आईसीडीआर एलओडीआर कवर्ड है, अमेंडमेंट्स कवर्ड है, न्यूमेरिकल सारे कवर्ड है, पास पेपर के सारे केस स्टडीज भी कवर्ड है। अच्छा खासा कवरेज है भाई ये, यूट्यूब पे फ्री में और कितना मिलेगा आपको, सोच के देखो। तो अच्छा खासा कवरेज ऑलरेडी है। और सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम मुझे हो रहा है, मैं फ्रैंकली बता रहा हूँ, सब मैं फ्रैंकली बोलता हूँ, आपको पता है, और इसीलिए काफी बच्चों को बुरा भी लगता है, उससे हार्डली मुझे कोई फर्क पड़ता है, कि पार्ट ए में ना नॉर्मल पढ़ाना थोड़ा सा मुझे लगता है वेस्ट ऑफ टाइम है, क्योंकि कुछ चैप्टर्स में से नॉर्मल क्वेश्चन आते ही नहीं है। अगर आप एस सी एस टी देखोगे, अगर आप इनसाइडर ट्रेडिंग देखोगे, बायबैक देखोगे, डीलिस्टिंग देखोगे, ये सारे चैप्टर्स में से केस स्टडीज ही आती हैं। कोई प्लेन शॉर्ट नोट लिखते बैठो ऐसे क्वेश्चन नहीं आते, थोड़े से एनालिटिकल, थोड़े से सिचुएशनल, थोड़ा सा अप्लाइड वे में क्वेश्चन आते हैं। तो जो प्लेन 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 है ना, काफी बच्चे क्या है प्लेन प्लेन पढ़ तो लेते हैं, प्लेन प्लेन उनको ख्याल में आ भी जाता है, पर वो अप्लाई करके केस स्टडी में फ्रेम करके लिख ही नहीं पाते हैं, तो पूरा एफर्ट ही वेस्ट हो जाता है, पूरा एफर्ट ही वेस्ट हो जाता है। पार्ट ए में नॉर्मल ये जो एटलीस्ट पांच छह चैप्टर्स हैं, इनमें आप प्लेन जैसे बाकी चैप्टर्स पढ़ते हो, पार्ट बी पढ़ते हो, ऐसा आप नहीं अप्रोच फॉलो कर सकते मुझे लगता है। और इसीलिए काफी बच्चे 50 क्रॉस ही नहीं कर पाते कि 50 क्रॉस करना है तो फिर आपको केस स्टडी को बहुत अच्छे से टैकल करते आना चाहिए, उसको प्रॉपरली आंसर करते आना चाहिए, लैंग्वेज बहुत ज्यादा मैटर कर जाती है। कुछ समझ में आ रहा है? तो ये प्रॉब्लम है, इसीलिए मैं प्लेन प्लेन मेरी इच्छा नहीं हो रही है पढ़ाने की, केस स्टडीज ही होती है और केस स्टडीज पास पेपर के सारे मैं पढ़ा चुका हूं, आप देख सकते हो, काफी लोगों को पता ही नहीं है, तो देख लो, पूरा प्लेलिस्ट है और सारे रेलेवेंट वीडियोज ही डले हुए हैं, कोई टाइम वेस्ट नहीं है आपका, सब जून के हिसाब से रेलेवेंट वीडियोस ही है, अमेंडमेंट्स भी अलग से दिए हुए हैं, आप उसको पढ़ के कर सकते हो। क्लियर है? तो ये मैंने बता दिया, अभी तक कभी बताया नहीं था, पर अब थोड़ा सा मुझे ज़रूरत फील हुई कि बच्चों को शायद अवेयरनेस नहीं है कि अपने चैनल पे क्या-क्या ऑलरेडी अवेलेबल है और अच्छा खासा कवरेज है, अच्छा खासा वेटेज का, अ, पोर्शन कवर किया हुआ है। ठीक है, चलो अब मुद्दे पे आते हैं कि how to steal 45 marks. 45 marks बहुत ज़्यादा प्रेशर लिए बिना डिमोटिवेट हुए कैसे ले सकते हैं। ठीक है, बेसिकली आपका बस फोकस आपको चेंज करना है। प्रॉब्लम क्या है, आप फोकस ऐसी जगह कर रहे हो जहां आप कुछ नहीं कर सकते, यानी कि पार्ट ए, आप पार्ट ए पे ज्यादा फोकस कर रहे होंगे। जितने भी लोग डिससेटिस्फाइड हैं, जितने भी लोग बहुत ज्यादा टेंस्ड हैं सिक्योरिटीज लॉ को लेके, मैंने 90% यही देखा है कि उनका फोकस ही पार्ट ए पे है। अब आप गलत जगह फोकस करोगे तो आपको गलत ही आंसर मिलेंगे, समझ रहे हो? पार्ट ए में प्रॉब्लम क्या है, बहुत ज्यादा चैप्टर्स हैं, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन ही मैक्सिमम क्वेश्चन केस स्टडी बेस्ड होते हैं, जहां पे आपको मुझे नहीं लगता कभी भी कॉन्फिडेंस फील होगा, अनलेस आप सिंगल ग्रुप वाले हो, अनलेस आपके, आपने बहुत ज्यादा समय दिया है, अनलेस बहुत ज्यादा केस स्टडी की आपने प्रैक्टिस की है, जो बहुत रेयर होता है, बहुत रेयर ही बच्चे हैं जो उस लेवल पे बहुत ज्यादा केस स्टडी या बहुत ज्यादा केस स्टडी के लेंस से लेके सिलेबस को पढ़ते हैं, बहुत कम बच्चे होते हैं। मैक्सिमम बच्चे ऊपर ऊपर से ही पढ़ते हैं, शॉर्ट नोट शॉर्ट नोट ऊपर ऊपर से, सब ऊपर ऊपर से ही पढ़ते हैं, तो उनको कभी भी पार्ट ए में उस लेवल का कॉन्फिडेंस फील नहीं होगा। और काफी चैप्टर आपके वास्ट हैं, आईसीडीआर बहुत ज्यादा वास्ट है, एलओडीआर बहुत ज्यादा वास्ट है, काफी चैप्टर्स आपके वास्ट हैं, म्यूचुअल फंड वास्ट है, समझ रहे हो? तो वास्ट चैप्टर्स होने की वजह से वो कॉन्फिडेंस फील होना थोड़ा सा, समझ रहे हो, मुश्किल है। तो इसीलिए बस मैं आपको कह रहा हूं फोकस शिफ्ट कर दो। Focus, the moment you shift your focus to part B, चीजें चेंज हो जाएंगी, चीजें ड्रामेटिकली चेंज हो जाएंगी, क्योंकि पार्ट बी में देखो क्या है, नो केस स्टडी, ठीक है। सबसे पहला बेनिफिट जिससे आपको डर लगता है वो ऑलमोस्ट नहीं आता है, एक भी क्वेश्चन नहीं आता है जो केस स्टडी फ्रेम में आता हो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे रेगुलेशंस है ही नहीं, यहाँ पे सब कंसेप्ट्स हैं, ठीक है। दूसरा, इसमें वन क्वेश्चन का चॉइस भी मिलता है, ठीक है। तीसरा, मेरे हिसाब से लिमिटेड सिलेबस है, आप आराम से फोकस करोगे, थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम दोगे, हंड्रेड परसेंट सिलेबस मॉड्यूल से आप कवर कर सकते हो। मॉड्यूल से अगर आप देखो पूरा पार्ट बी का मैं बोल रहा हूं मॉड्यूल कवर कर लोगे, अमेंडमेंट्स कवर कर लोगे, मुझे नहीं लगता उसके बाहर से कुछ आता होगा, मतलब कुछ सरप्राइज नहीं मिलेगा, ऑलमोस्ट सारा पढ़ा पढ़ाया देखा दिखाया ही पार्ट बी आपको मिलेगा हर पेपर में, अगर आप मॉड्यूल का कवरेज लोगे तो, ठीक है। तो लिमिटेड सिलेबस है, आप उसको हंड्रेड परसेंट कवर कर सकते हो। अब जब कोई चीज हंड्रेड परसेंट कवर हो जाती है ना, कॉन्फिडेंस आएगा ही आएगा। कोई चांस ही नहीं कि ऐसी चीज जो आपने हंड्रेड परसेंट कवर की हो, मल्टीपल टाइम्स पढ़ी हो, थोड़ा बहुत राइटिंग प्रैक्टिस भी करके देख ली हो, क्वेश्चन भी स्ट्रेट डायरेक्ट आते हैं और उसमें आपको कॉन्फिडेंस फील नहीं हो रहा, तो प्रॉब्लम आपकी है, फिर प्रॉब्लम सब्जेक्ट की नहीं है, वो फिर आपकी पर्सनल प्रॉब्लम है। इंग्लिश में आपको इशू होगा, राइटिंग में आपको इशू होगा, या आपको आप एकेडमिकली पहले से ही लो कॉन्फिडेंस वाले स्टूडेंट रहे होंगे तो वो इशू हो सकता है। बट अगर सिलेबस लिमिटेड है, आपने पूरा कवर कर लिया है, आपको पूरा समझा हुआ है, आपने राइटिंग प्रैक्टिस भी की हुई है, पेपर भी उसका सिंपल आता है, तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि आपको कॉन्फिडेंस फील होगा। अब पार्ट बी में अगर आप इस तरह से पढ़ोगे, इस तरह से अगर आप पढ़ोगे कि पूरा सिलेबस कवर करोगे, मल्टीपल टाइम्स आप रिवाइज करोगे, काफी ज्यादा राइटिंग प्रैक्टिस भी करके देख लोगे, तो थर्टी मार्क्स में से आप कितना ले पाओगे, ये अपने को अभी ध्यान देना है। देखो पार्ट बी जो है आपका, पार्ट टू जो है, ठीक है, टिपिकल फॉर्मेट है कि पहला न्यूमेरिकली आता है, मैक्सिमम टाइम या तो वो वैल्यू ऑफ राइट्स कैलकुलेट करने के लिए आता है या तो वो ऑप्शंस का आता है। आप सारे पास पेपर कवर कर लोगे तो आपको एक जजमेंट आ जाएगा। Value of rights almost same type है, ऑप्शंस में भी अलग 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 काफी टाइप्स ऑलरेडी रिपीट हो चुके हैं, तो अब कुछ बहुत ज्यादा आउट ऑफ द बॉक्स आ नहीं रहा पार्ट टू में, ठीक है। तो ये आप आराम से टैकल कर सकते हो। फिर देखो सब प्लेन आ रहा है, सब प्लेन पेपर आ रहा है। अब मैं कह रहा हूं पांच में से आप कितना ले पाओगे। अब सब में पांच में से चार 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 बहुत मुश्किल है, मैं बहुत ज्यादा अनरियलिस्टिक भी नहीं हो सकता कि चार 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 बारह मार्क ले लो, ऐसा नहीं होता, बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो मैं पंद्रह में से आपको कह रहा हूं सिर्फ आप दस मार्क लो, यानी चार तीन तीन, एक में चार ले लो बस। और मोस्ट प्रोबेबली अगर आपका ये जो न्यूमेरिकल है ये देखा दिखाया आया तो न्यूमेरिकल में पांच में से चार तो मिल जाते हैं, क्योंकि उसमें लैंग्वेज का इतना इफेक्ट नहीं होता। उसमें अगर आप प्रॉपरली लिख के आओगे, प्रेजेंट करके आओगे, एक्सप्लेनेशंस लिख के आ जाओगे, पांच में से चार न्यूमेरिकल क्वेश्चन में लेना फिर भी पॉसिबल है, फिर भी पॉसिबल है, ठीक है। तो चार तीन तीन मैं एकदम डिसेंट टारगेट दे रहा हूं एक एवरेज बच्चे के हिसाब से कि न्यूमेरिकल वाले में चार वो ले सकता है और बाकी दो में पांच में से तीन तो ले ही सकता है, सेफर साइड ज्यादा भी मिल सकता है पर वो भगवान पे छोड़ देते हैं, अपन तीन ही काउंट करेंगे, ठीक है। तो चार तीन तीन, दस मार्क आप ऐसे यहां ले सकते हो। और सेकंड वाले में आपको चॉइस मिलती है, आपको पता ही होगा सिक्स ए और सिक्स। अब इसमें आपको कैसे अप्रोच करना है कि अगर शॉर्ट नोट्स पांचों के पांचों आपके पड़े हुए हैं, जो कि हंड्रेड परसेंट मॉड्यूल कवरेज होगा तो पॉसिबल है, हंड्रेड परसेंट मॉड्यूल कवरेज है तो ये पांचों के पांचों पढ़े हुए होंगे। अब तीन में से दो लेना बहुत मुश्किल काम नहीं है, एवरेज तीन में से दो एवरेज मिल जाता है, किसी में डेढ़ मिला तो किसी में ढाई भी मिलेगा एवरेज, ठीक है। तो ये भी पंद्रह में से दस आपको यहां स्कोर कर जाएगा। और अगर आपको लगता है कि यहां भी चार तीन तीन वाला पैटर्न फॉलो हो सकता है, भाई एक आध आंसर आपको बहुत अच्छे से आता है, पूरा आपको बहुत अच्छे से आता है, सेम लैंग्वेज आप लिख सकते हो, तो यहां पे भी चार तीन तीन हो सकता है। तो ये आप जजमेंट एग्जाम में आपको लेना पड़ेगा। मेरे हिसाब से ये शॉर्ट नोट ज्यादा सेफ होते हैं मार्क्स स्कोरिंग के हिसाब से। तीन में से दो, तीन में से दो आ जाएंगे, डिसेंट आंसर लिख के आ जाए, तीन में से दो तो मिलते ही हैं। तो शॉर्ट नोट मैं प्रेफर करता हूं, और शॉर्ट नोट पांचों के पांचों आपके पढ़े हुए तभी आएंगे जब आपने मॉड्यूल से पढ़ा होगा, मॉड्यूल से पढ़ा होगा, चप्पा चप्पा छोटा छोटा टॉपिक भी कवर किया होगा, तब जाके पांचों पढ़े हुए ही आएंगे। क्लियर है? और कम टाइम में भी लिखना हो जाता है, ठीक है, क्योंकि तीन ही मार्क का है तो आधा आधा पेज या पौन पेज जितना भी है, पांच पांच चार चार पांच पांच पॉइंट आप लिख सकते हो, काफी होते हैं, ठीक है। तो बीस मार्क आप यहीं ले सकते हो, मैं कह रहा हूं बीस मार्क आपके यहीं आ जाएंगे। ट्वेंटी मार्क्स का आप टारगेट रख सकते हो, अराउंड ट्वेंटी मार्क्स मेरे ख्याल से ले सकते हो आप आउट ऑफ थर्टी। और इसमें आपको सिर्फ टाइम लगेगा एक घंटा। पहले एक घंटे में आप आराम से बीस मार्क की स्कोर कर जाओगे, आधी पासिंग होती है आपकी, एक घंटे में आधी पासिंग, और वो भी फुल कॉन्फिडेंस के साथ, ठीक है। तो ये मेरे ख्याल से आपका बेस पासिंग पार्ट बी से ही आएगा। अगर आप पार्ट ए से फोकस शिफ्ट करके पार्ट बी पे फोकस रख दोगे तो मुझे लगता है काफी चीजें सिंप्लीफाई हो जाएंगी, ठीक है। फिर है पार्ट ए में आप क्या करें, ठीक है। पार्ट ए में देखो, अब एक न्यूमेरिकल मिनिमम आता ही है, म्यूचुअल फंड का ही आ रहा है, ठीक है। न्यूमेरिकल जो है वो एक और आता ही है मिनिमम पांच मार्क का पहले में ही, तो वो वैसे भी कंपलसरी होता है, ठीक है। वो मैं कह रहा हूं आप उसमें भी तीन या साढ़े तीन या चार, तीन से चार मार्क्स आपके वहां पे आ जाएंगे।
क्लियर है? अब मैं कह रहा हूं अगर मैं तीन या चार मार्क्स इसको पकड़ लूं तो अपने 24 मार्क्स यहां पे हो जाते हैं, ठीक है। 45 आपको चाहिए थे, माइनस ट्वेंटी फोर, तो 21 मार्क्स आपको और चाहिए पार्ट ए से। अब मैं कह रहा हूं कि पार्ट ए में आप क्या करो, पार्ट ए में देखो, अगर आप वेटेज देखोगे, वेटेज भी देख लेते हैं, ठीक है, वेटेज देख लेते हैं। दिसंबर का इसमें नहीं है पर वो फाइल मेरे वेबसाइट पे अवेलेबल है, ठीक है। अगर आप देखोगे ना, कुछ अटेम्प्ट से चैप्टर वन टू थ्री में से कुछ खास आ नहीं रहा, और काफी बच्चे मैं देख रहा हूं चैप्टर वन टू में जो इतना सारा वो सेटलमेंट ये वो काफी भर के दिया हुआ है, उसके वजह से टेंशन ले रहे हैं। अरे भाई आ ही नहीं रहा, आ ही नहीं रहा, और आ भी रहा है तो एक आध आ रहा है। अब एक आध आपको फेल थोड़ी करेगा, एक आध क्वेश्चन आ भी गया, फेल थोड़ी हो जाओगे एक क्वेश्चन के वजह से। तो मैं कह रहा हूं वन टू थ्री में ज्यादा आ नहीं रहा, आ कहां से रहा है देखो, आईसीडीआर एलओडीआर जो मैंने भी पढ़ाया हुआ है, हर फैकल्टी पढ़ा रहा है, और वो बेस है, फाइनल में भी है आपको, और वो काफी बच्चों ने अच्छे से कवर किया हुआ है, ठीक है। बस आपको केस स्टडी के एंगल से पढ़ना स्टार्ट करना है आईसीडीआर एलओडीआर को, ठीक है। एलओडीआर में भी मोर स्पेसिफिकली वो जो पूरा कॉम्प्लायंस कैलेंडर है वो आपको अच्छे से याद कर लेना है, जो मल्टीपल रीडिंग से हो भी जाता है, ठीक है। तो आपका एक बेस पक्का हो जाएगा। मैं कह रहा हूं ये जो 21 मार्क्स हैं आप आईसीडीआर एलओडीआर से भी ला सकते हो। अगर आपका आईसीडीआर एलओडीआर अच्छे से पढ़ा हुआ है, बहुत डिटेल में पढ़ा हुआ है, और थोड़ा सा केस स्टडी के एंगल से भी पढ़ा हुआ है, पास पेपर के सारे केस स्टडी आपने अच्छे से पढ़े हुए हैं और आपको आइडिया है कि केस स्टडीज कैसे फ्रेम हो सकती हैं, और आप उसी डायमेंशन उसी एंगल से पूरा आईसीडीआर एलओडीआर पढ़ते हो डिटेल में, तो मुझे लगता है कि इसमें 20 में से 10-12 मार्क्स तो वहीं आ जाएंगे, 10-12 मार्क्स तो आपके स्कोर हो जाएंगे, ठीक है। दोनों मिला के आप देखोगे आईसीडीआर एलओडीआर हर अटेम्प्ट में वेटेज 25 टू 30 मार्क्स का है ही है। 25 टू 30 मार्क्स का भी अगर आपने आईसीडीआर का पेपर अटेम्प्ट किया, 10-12 मार्क्स तो आप स्कोर कर ही लोगे, समझ रहे हो, इतना डिफिकल्ट नहीं है। मैं कह रहा हूं जो आपसे हो रहा है, जो आपसे हो रहा है, जो आपने कवर किया है, जो आपको समझा हुआ है, उस पर क्यों फोकस नहीं कर रहे हो? जस्ट फोकस शिफ्ट करो। मैं बता रहा हूं आपको कहां कहां प्रॉब्लम हो रही है। कुछ बच्चों को टेक ओवर में प्रॉब्लम हो रही है, कुछ बच्चों को इनसाइडर ट्रेडिंग में प्रॉब्लम हो रही है, कुछ बच्चों को वो, अ, सिकरा और सेबी में जो कुछ कुछ बहुत ये है उसमें प्रॉब्लम हो रही है। मैं कह रहा हूं 45 मार्क्स का अगर आपका टारगेट है तो आपको बॉदर नहीं करना है। वो बॉदर किसको करना है? जो 60 प्लस टारगेट कर रहा है, 60 प्लस 65, तो उनको चप्पा चप्पा सब कवर करना होता है। बिना चप्पा चप्पा कवर किए हुए 60 प्लस लाना मुश्किल है। पर अगर आप रियलिस्टिक टारगेट लो कि कितना आप एक्चुअली स्कोर कर पाओगे और कितना एग्रीगेट पासिंग के लिए जरूरी है, मेरे हिसाब से 45 है, तो आप फोकस शिफ्ट करो। जो चीजें आपसे नहीं हो रही हैं आप उसी पे अटके हुए हो।
इससे क्या हो रहा है, जो आपको आ रहा है जिससे आप आसानी से 40 क्रॉस कर जाओगे, आप उस पर भी फोकस नहीं कर पा रहे हो। ये प्रेशर है, ये एग्जाम प्रेशर है, समझ रहे हो? एग्जाम प्रेशर में ऐसा हो जाता है बिना जाने सोचे। तो मैं इसलिए हम लोग बैठे हैं, मेंटर लोग इसलिए बैठे हैं कि आपको थोड़ा आईना दिखाएं कि देखो वो मैटर नहीं करती है। सिकरा सेबी या एक दो चैप्टर अगर आपको उसमें बहुत सिचुएशनल चीजें नहीं ख्याल में आ रही है, मुझे नहीं लगता कोई बड़ी प्रॉब्लम है। 45 मार्क्स स्कोर करने से आपको कोई नहीं रोक सकता। पार्ट बी पे फोकस करो, आईसीडीआर एलओडीआर पे फोकस करो। फिर देखो इसमें आपका resolution of complaints and guidance है, कितना इजी चैप्टर है, आ रहा है उसमें से भी एक क्वेश्चन देखो आ ही रहा है, एक से दो क्वेश्चन आते ही आते हैं, बहुत इजी इजी भी आ रहे हैं। स्कोर्स के बारे में पढ़ना है, ओम्बड्समैन के बारे में पढ़ना है, आपका इनफॉर्मल गाइडेंस के बारे में पढ़ना है, बहुत ही लिमिटेड कंटेंट है, सब प्लेन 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 प्लेन, बहुत ईजी है, बहुत ईजी ईजी चीजें भी हैं उसमें। तो मुझे लगता है वहां फोकस करो। म्यूचुअल फंड्स में पता नहीं कितनी सारी चीजें बहुत ईजी हैं, उसको आप कवर कर लो, समझ रहे हो? तो मैं बोल रहा हूं जो चीजें आपसे हो रही हैं, जितना भी आपने कवर किया है, जितना भी आपको ईजी लग रहा है, आप उन पे फोकस करो। और उनमें से अगर क्वेश्चन आ गया तो आपको छोड़ना नहीं है। चार में से ढाई आना चाहिए, चार में से ढाई आना चाहिए, चार में से तीन, साढ़े तीन में सपने नहीं दिखाऊंगा आपको, रियलिस्टिक मैं बोल रहा हूं, चार में से ढाई तो आ जाते हैं अगर आप पढ़ा हुआ आपका आ गया तो। तो मैं कह रहा हूं कि ये जो 21 मार्क्स है ये लाना बहुत बड़ी बात नहीं है पार्ट ए में से, ठीक है। इसमें से 10 मार्क आप आईसीडीआर एलओडीआर मिला के ले सकते हो। आईसीडीआर एलओडीआर हर बच्चा पढ़ता है, हमको तो मतलब मना करना पड़ता है भाई ये मत पढ़ और मत पढ़, वो सब बच्चा पढ़ता ही हमको पता है। तो आप 10 मार्क वहां से ला सकते हो। एकाध एकाध जैसे म्यूचुअल फंड का अगर आपका थ्योरी अच्छे से हो गया है, आपका रेजोल्यूशन ऑफ ये कंप्लेंट्स का हो गया है, आपका थोड़ा बहुत जो बेसिक बेसिक है, बेसिक बेसिक तो सब में आपने पढ़ा ही हुआ है, बायबैक के कंडीशंस तो आपने पढ़े ही हैं, आपने डीलिस्टिंग के जो बेसिक कंडीशंस हैं वो भी पढ़े ही हैं, बरोबर। बेसिक बेसिक तो आपने हर चैप्टर का पढ़ा ही है ना, तो उसमें से भी तो कुछ आएगा ही ना, उसमें से जो आ रहा है आपको बस वो लिख के आना है। मतलब हर क्वेश्चन में ये जो आपके क्वेश्चंस हैं ये वाले, ठीक है, हर क्वेश्चन में ये जैसे आपका क्वेश्चन है, मैं कह रहा हूं हर एक फुल क्वेश्चन में एक तो आपका पढ़ा हुआ आएगा। अरे भाई इतना तो कवरेज आपका होगा, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में तो न्यूमेरिकल आप करोगे ही। अब मैं कह रहा हूं कि ये जो तीन क्वेश्चंस हैं इसमें से एक तो आपको जमेगा, सिर्फ एक, तीन में से एक, ठीक है। फिर वैसे ही आप क्वेश्चन नंबर टू पे जाओगे, पांच है, अरे भाई एक या दो तो आपको जमेंगे ना, पर जो बस एक या दो आपको जम रहे हैं उसमें मैं कह रहा हूं आप अच्छा स्कोर करो। चार में से ढाई, चार में से ढाई, पांच मार्क तो यही हो गए।
कुछ समझ में आ रहा है आपको? प्रॉब्लम क्या है, आप सब में चार में से एक, चार में से एक, चार में से एक, चार में एक, सब में एक एक मिल रहा है आपको, इसीलिए तो चालीस क्रॉस नहीं हो रहा है ना, क्योंकि आप हर चीज कवर करने में लगे हो। अरे हर चीज क्यों कवर करनी है आपको? मैं कह रहा हूं कि हर क्वेश्चन में चार या पांच क्वेश्चन है, आपको सिर्फ दो ही आने चाहिए जो कि अच्छे से आने चाहिए, जहां पे आपको ढाई ढाई मार्क मिलना चाहिए बस। तो जितना भी पढ़ रहे हो, अगर वो बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है, मल्टीपल टाइम्स रीड किया हुआ है, तो ही वो पॉसिबल है। प्रॉब्लम क्या है, आप सब पढ़ रहे हो, सब पढ़ रहे हो, तो आप मल्टीपल टाइम रिवाइज नहीं कर पा रहे हो, आपको पॉइंट्स ही याद नहीं आ रहे, आप चीजों को अप्लाई नहीं कर पा रहे हो। ये प्रॉब्लम है, बहुत ही बेतुकी प्रॉब्लम है ये। तो फोकस करो, क्योंकि अब आप बहुत बहुत आखिरी में आ गए हैं अभी, बहुत आखिरी में जब आप आ जाते हो ना, फिर आप ये नुक एंड कॉर्नर के जो ऑड ऑड क्वेश्चन है ना, ये आप कवर नहीं कर सकते। करोगे तो क्या होगा, जो किया हुआ है उस पर आपका ध्यान ही नहीं रहेगा, जो पढ़ा हुआ है, समझा हुआ है, आता है, पेपर में भी आता है, वो भी आप लिख के नहीं आओगे। मतलब आप अपने आप से नफरत करोगे जब आप मार्कशीट देखोगे, आंसर देखोगे ना, या जब आप पेपर का आपका रिजल्ट आएगा, तब आपको खुद से नफरत हो जाएगी कि ये मैंने कैसा ब्लंडर कर दिया। क्योंकि आधा पेपर बहुत ईजी आता है, सिक्सटी सेवेंटी मार्क्स का पेपर बहुत ईजी आता है। अगर आप उस पर फोकस करो, उसमें अगर आप बहुत पॉलिशिंग करो, अच्छे से पढ़ो, बार बार पढ़ो, पॉइंट्स को अच्छे से डिवाइड करके पढ़ो, उसमें पंच वर्ड्स डाल दो, रिकॉल करो, अगर आप वहां थोड़ी एक्स्ट्रा मेहनत कर जाओ तो मुझे लगता है चार में से ढाई, चार में से ढाई, हर क्वेश्चन में ऐसे दो दो क्वेश्चन भी आपको मिल गए जिसमें चार में से ढाई मिल रहे हैं, आपके पैंतालीस मार्क ऐसे ही बन जाते हैं। मैंने जितनी भी मार्कशीट देखी हैं, प्रॉब्लम क्या हो रहा है, सारे पेपर सारे अटेम्प्ट किया हुआ है, ठीक है, अस्सी अस्सी नब्बे नब्बे मार्क का पेपर अटेम्प्ट किया है, पर सब में पांच में से एक, डेढ़, दो, चार में से एक, चार में से एक, ये एक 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 बटोर के कितने बटोर लोगे? एक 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 मार्क से आप पचास तक नहीं पहुंच पाओगे, एक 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 मार्क से आप पचास नहीं पहुंच पाओगे, समझ रहे हो? कुछ तो ऐसा पेपर होना ही चाहिए जिसमें तीन में से दो हैं, चार में से ढाई हैं, पांच में से तीन है, तभी वो नंबर अचीव हो पाएगा। और वो कब अचीव हो पाता है? जब आपके मल्टीपल रिविजन्स किए हुए हैं, प्रॉपर आपको बहुत माइंड में क्लियर है कि ये टॉपिक पे क्वेश्चन आया तो मेरे क्या पॉइंट्स होने वाले हैं। तो जब आप ये एग्जाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन करते हो तभी ये पॉसिबल है। सिर्फ कंसेप्चुअली पढ़ लिया है और चले गए और फिर वहां सोच रहे हैं कि अब मैं क्या क्या लिखूं, आंसर को कैसे डिवाइड करूं, ये वहां टाइम नहीं मिलेगा, वो वहां टाइम बिल्कुल नहीं मिलता, समझ रहे हो? तो आपको प्रॉपर ब्रेक करना है, ठीक है। तो मैं बस इतना ही कह रहा हूं कि हर क्वेश्चन में अगर सिर्फ दो दो क्वेश्चन भी आपको मिल गए जो आपके पढ़े हुए हैं, अच्छे से पढ़े हुए हैं, और उसमें अगर आप अच्छे से लिख के आ गए तो आपके पांच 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 मार्क तो हर क्वेश्चन में ही हो रहे हैं ना, तो आपके बीस मार्क तो वैसे ही हो जाएंगे। Not a very big task, ठीक है। तो सब में एक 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 लेने से अच्छा है कुछ में आप ढाई ढाई तीन तीन ले लो तो आपका एग्रीगेट फोर्टी फाइव तो बन जाएगा, ठीक है। क्लियर है क्या?
तो आप फोकस करो। और अगर पेपर इजी आया, सपोज आपके फेवर में पेपर आया, तो, तो आपका स्कोर और बढ़ेगा। ये तो मैं सब मिनिमम मिनिमम की बात कर रहा हूँ, सेफर साइड, मार्किंग ज्यादा भी आ सकती है, तो वो मैं बोल रहा हूँ वो किस्मत पे रख दो, हार्डवर्क से आप इतना अचीव कर लाओगे, ठीक है। फिर ये आठ मार्क वाला है, अभी आपके ऊपर है, आपको एक चॉइस मिलती है तो आपके ऊपर है। जैसे इसमें आठ मार्क वाला टिपिकली बहुत लंबा आएगा, तो यहाँ बस थोड़ा रिस्क है, यहाँ आपको थोड़ा सा मतलब सोचना पड़ेगा कि भाई कौन से इतने बड़े बड़े टॉपिक है जो आठ मार्क के लिए आ सकते हैं और पास्ट में क्या क्या आया है, बैठ के आप देख सकते हो। ऐसे बड़े बड़े टॉपिक्स आप कवर करके जाओ, बड़े बड़े टॉपिक्स को कवर करो जिसमें मल्टीपल ऐसे क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं, या कोई प्रोसीजर वाला क्वेश्चन है, how to issue ESOPs, how to issue sweat equity, procedural question, how to issue bonus share, समझ रहे हो? प्रोसीजर वाले सारे क्वेश्चन आठ मार्क या सात मार्क के लिए आ सकते हैं, तो वो सारे कवर करके जाओ। ऐसे आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। तो आप यहां पे भी मैं कह रहा हूं आराम से स्कोर कर सकते हो, ठीक है। क्लियर है क्या? तो ऐसा है। तो मुझे लगता है 45 का आप टारगेट रखो, मैक्सिमम फोकस पार्ट बी पे करो। पार्ट बी में अगर आपके 20 मार्क आ गए तो आप थोड़ा रिलैक्स हो जाओगे और फिर आराम से आप पार्ट ए को टैकल कर सकते हो, ठीक है। कभी भी पार्ट ए से पेपर स्टार्ट नहीं करना है, कभी भी पार्ट ए से पेपर स्टार्ट नहीं करना है, पार्ट बी से ही पेपर स्टार्ट करना है और पार्ट बी में हंड्रेड परसेंट मॉड्यूल कवर कर लेना है। तो आपको थर्टी में से ट्वेंटी मिल जाएंगे और उसमें कुछ कुछ राइटिंग प्रैक्टिस करके देख लेना है, रैंडम टॉपिक्स उठा के लिख के देख लेना है आपको कितने पॉइंट्स रिकॉल हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं। प्रॉपर हर टॉपिक को आपने पॉइंट्स में डिवाइड करके प्रॉपर पंच वर्ड्स निकाले हुए कि नहीं, उतनी हाई लेवल ऑफ मेहनत आपको करनी है, जो कि आप वैसे भी कर रहे हो। मैं वही कह रहा हूं, आप वैसे भी इतनी मेहनत कर रहे हो, बस आप गलत जगह कर रहे हो और फिर आप कोस रहे हो, टफ है ये, टफ है, पास ही नहीं करना है इनको, सीएस ही नहीं बनाने हैं, ये कुछ नहीं है भाई। आप थोड़ा सा फोकस चेंज करो, जो हार्डवर्क आप ऑलरेडी कर रहे हो सही जगह पे करो, थोड़ा स्मार्ट वर्क करो, ठीक है। ठीक है, आई होप थोड़ा सा एक आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। हर क्वेश्चन में, हर क्वेश्चन में अगर आपको पांच पांच भी मिलते हैं, ठीक है, तो भी देखो ट्वेंटी हो जाते हैं। बस आपको इतना ही टारगेट रखना है, हर क्वेश्चन में मेरे को जो भी वो मार्क्स का है, ठीक है, जैसे ये है पंद्रह पंद्रह के ही आते हैं, ठीक है, पाँच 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 पंद्रह, तो बस आपको पंद्रह में से पाँच छः लेने हैं। अब ये कैसे होगा, तीन में से एक भी आपका पढ़ा हुआ रहा, तीन में से एक भी पढ़ा हुआ रहा, तो पांच में से तीन साढ़े तीन लेना है। और जो नहीं भी पढ़ा हुआ है, एक एक तो आप वैसे भी ले ही रहे हो, एक एक मार्क तो आप वैसे भी ले ही रहे हो ना, बस मैं कह रहा हूं एक में थोड़ा सा ज्यादा ले लो, पांच में से तीन, पांच में से साढ़े तीन मार्क्स का आपको आना चाहिए। तो पढ़ाई जितनी भी कर रहे हो, जितने भी चैप्टर्स पढ़े हैं, चैप्टर के अंदर जितने भी टॉपिक्स पढ़े हैं, उनको अच्छे से पढ़ो।
जो टॉपिक्स आपसे नहीं हो रहे हैं उनको स्किप करके, वो जो टाइम आप वहां फालतू जला रहे हो, वो टाइम बस जो पढ़ा हुआ है ना उसको एक और बार, दो बार रिवाइज करने में लगा दो। बस ये मेरी स्ट्रेटेजी है, ये मेरी स्ट्रेटेजी है। टाइम आप दे रहे हो पर आप गलत जगह दे रहे हो, वहां से टाइम आप बचाओ और जो भी पढ़ा हुआ है, जितना भी आपको आता है, जिसके बारे में भी आप कॉन्फिडेंट हो, उसको एक या दो बार और पढ़ लो, लिख के देख लो, टाइम है। वो फालतू जगह टाइम वेस्ट करने में, वरी करने में, ग्रुप्स में जो आप टाइम वेस्ट कर रहे हो, जो भी ये टाइम वेस्ट हो रहा है ना, ये थोड़ा सा राइटिंग प्रैक्टिस में दे दो। कुछ रैंडमली केस स्टडी उठा के लिख के देख लो आपको आ रहा है कि नहीं, कुछ short notes, normal numericals randomly उठा के सॉल्व करके देखो, आपको समझ में आएगा कि आपकी प्रिपरेशन लेवल कितनी हुई है और आप उससे सीखोगे, उससे आप सीखोगे, समझ रहे हो? तो ये मेरे ख्याल से अप्रोच होनी चाहिए, ठीक है। लाइक करके बता दो कि आप ये फॉलो करोगे कि नहीं, जो भी मैं इसमें बता रहा हूँ। पार्ट बी पहले करना है, पार्ट ए बाद में करना है, पढ़ाई भी पहले पार्ट बी की करना है, उसमें तीस में से बीस आपको करना ही करना है, पूरा मॉड्यूल कवर करना है। तो ये सब आप करोगे नहीं करोगे, लाइक करके बताओ। आपके लाइक से मुझे अंदाजा आएगा कि कितने लोग ये चीज फॉलो करने वाले हैं। क्लियर है? I hope so, काफी लोग करेंगे, ठीक है। और मेरे रिवीजन नोट्स भी अवेलेबल है, रिवीजन नोट्स बहुत तगड़े रिवीजन नोट्स अवेलेबल है, अच्छा खासा कवरेज है, तो आप मेरे रिवीजन नोट्स यूज कर सकते हो, सब अवेलेबल है, बस आप यूज करो जितना आपसे हो रहा है, जितना आपका कवरेज है, जो भी आपको समझा हुआ है उसको मैं कह रहा हूं थोड़ा एक्स्ट्रा पॉलिश करो। आप पॉलिश नहीं कर रहे हो, पढ़ा हुआ भी आ रहा है तो भी एक मार्क मिल रहा है या दो ही मार्क मिल रहे हैं, पढ़ा हुआ नहीं है तो आधा मार्क मिल रहा है, एक मार्क मिल रहा है, मतलब समझ में नहीं आ रहा है। पढ़ा हुआ नहीं पढ़ा हुआ कोई फर्क ही नहीं है, सब में एक ही मार्क मिल रहा है। ये कैसी पढ़ाई है, ये कैसी पढ़ाई है? पढ़ा हुआ आ रहा है फिर भी पांच में से एक ही मिल रहा है, तो भैया आपके पढ़ने में प्रॉब्लम है। पढ़ा हुआ आ रहा है, पांच में से तीन मिलना चाहिए। मैंने जितने भी मार्कशीट देखे हैं ना, चालीस के अंडर जो है, जो चालीस के अंडर है, थर्टी, थर्टी फाइव जो एवरेज स्कोर होता है बच्चे का, हर आंसर में एक ही मार्क है भाई। ये कैसी पढ़ाई है कि आप एक में भी पांच में से तीन नहीं ले पा रहे हो, एक आठ वाले में भी एक या दो ही मिल रहा है आपको, ये कैसी पढ़ाई कर रहे हो आप? इतना हवा में क्यों पढ़ रहे हो भाई? वर्ड टू वर्ड पढ़ो, वर्ड टू वर्ड पढ़ो, सबको पॉइंट्स में डिवाइड करो, प्रॉपर कोशिश करो कि जितनी अच्छी लैंग्वेज, लॉ की लैंग्वेज, लॉ के वर्ड्स आप यूज कर पाओ, उतना आपको मार्किंग अच्छी मिलेगी। सब आप चार्ट फॉर्म में, हवा में या एरो डायग्राम बनाओगे तो फिर नहीं हो पाएगा, फिर वो पांच में से एक ही मिलेगा। समझ रहे हो? इंप्रोवाइज करो, इंप्रूव करो, फोकस करो, जो चीजें अच्छी हैं, रेलेवेंट है, वो चीजें पे ज्यादा आप ध्यान दो, ठीक है। तो thank you so much. Like करके जरूर बता देना आप ये सब फॉलो करने वाले हो या नहीं फॉलो करने वाले हो। I will be waiting for that. Thank you so much.